स्वागत आपको ड्राइव स्पार्क में मैं हूँ प्रमीत और आज हम आये हैं लॉंच पे दी आल न्यू मारती सुजुकी अल्टो के 10 के तो यहां पर आप देख सकते हो स्टेट्स पे गाड़िया है और प्राइसी की बात करें तो मारती सुजुकी ने जो है इसका जो प्रा से स्टार्ट करता हूँ और यहां पर आपको मिल जाता है यह आलोजन हैड्लाम यूनिट जो के बहुत ही क्लियर क्रिस्ट्ल यूनिट है उसके आपको यहां पर मारती सुजुकी लोगो मिलेगा नीचे के तरफ आपको जो ग्रिल मिलेगा that is a honeycomb grill and that is finished in this matte black finish दो प्रिल इसमें आपको allow wheel को option नहीं मिलता है, टॉप में भी नहीं मिलता है, यह जो wheel size है this is 13 inches and इसका tire size है 14580R13, so आपको एक wheel cap भी मिल जाएगा इसके उपर and this is the side indicator, उसके बाद side profile कि अगर आप बात करें मिरको थोड़ा सा जूम आउट करने दीजे, यहाँ पर देख सकते हो, तो side profile, again, बहुत ही minimalistic work है, and body lines जो है, वो run कर रही है, आगे से लेकर यहाँ पीछे तक, लेकिन बहुत ही subtle body lines है, and अगर हम roof की बात करें, तो वहाँ पर आपको यह canter दे मिल जाता है, and roof पर आप यह देख सकते हैं, अगेने चाटल body lines, अगरा मौजूद है, पीछे के तरफ आप आएंगे, तो पीछे के तरफ आप देखेंगे, कि यहाँ पर आपको यह मिलता है, यह halogen tail lamp unit, and यहाँ पर मिल जाएगा, Alto K10 की badging, मार्ति सुची का logo, और यहाँ पर एक stop light जो की halogen में मौजूद है, उसके लावा आपको पीछे के तरफ parking sensors भी दिए गए है, and वो रहाँ tail pipe, and चलते हैं, अभी गाड़ी के अंदर, and यहाँ पर आप देख सकते हो कि these are the interiors, dual tone interior, dual tone fabric seats है, आपको एक infotainment system मिल जाएगा, एक digital instrument cluster मिलता है, steering mounted controls मिलेंगे, जिससे आप अपना यह instrument, आप अपना यह infotainment system control कर सकते हैं, you get your power windows for the front tool, this is for the AC control, नीचे के तरफ आपके पास यह charging option available है, जिसमें एक type A, एक aux cable और एक 12 volt का socket मौजूद है, you also get cup holders, and this is the manual variant, उसके अलावा, AC event की बात करें, तो side वाल AC event आपको circular मिलते हैं, और बीच वाले आपको वैसे मिल जाएंगे, और यहाँ पर आपके पास कुछ बटन्स हैं, जिससे आप phone उठा सकते हैं, and this is for the voice command, यह है, इसका door panel, soft touch material obviously कहीं मौजूद नहीं है, और ORVM को control करने के लिए, आपके पास यह manual adjuster है, इसके अलावा, एक बार, आपको boot दिखा देता हूँ, so, this is the boot, 214 लीटर का boot space मिलता है, and यहाँ पर एक tray मिलेगा, जिसको आप निकाल सकते हैं, और fold भी कर सकते हैं, and यहाँ पर नीचे के तरफ, आपको spare wheel मिलेगा, जो कि एक full size का spare wheel है, आप दिख सकते हैं, this is the wheel that is present on the car, so, यह है इसका wheel size, that is once again, 145 80 R13, and उसके लावा, एक बार पीछे का आपको seat दिखा देता हूँ, so, पीछे के तरफ भी आपको, यह door panels, जो है, सब plastic मिल जाते हैं, you get some silver finish on the door handles, and जो आपका window है, that is a manually operated window for the rear passenger, seats की बात करें, तो, यहाँ पर, इस सच से एक मटब को दिखाऊंगा, तो, these are the rear seats, and आपके पास, यहाँ पर कोई भी armrest मौजूद नहीं है, गाड़ी काफी spacious हो चुकी है, and तीन लोग भी आराम से बैठके जा सकने है, airbag आपको मिलेंगे, दो mandatory, जो दो airbag इसमें मौजूद है, और engine की बात करें दोस्तों, तो engine जो इस गाड़ी का है, this is powered by a 1-liter dual VVT, petrol engine जो की available है, एक manual और एक automatic gearbox के साथ, and fuel efficiency की बात करें, तो ये गाड़ी automatic और manual दोनों में, 24 km per liter के से भी जादा mileage क्लेम कर रही है, मारती सुजुकी, पावर की बात करें, तो ये गाड़ी produce करती 66 PS of power, and 89 Nm of peak torque, तो दोस्तों ये थी the all new, मारती सुजुकी Alto K10, prices जो है वो start होते हैं, at rupees 3,99,000 x showroom, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, मत बूलिए, मैं प्रोमीट साइन आट करता हूँ, सीए नेक्स ताइम, थाइंक्यों सुमच वाचिंग, टेक केर, बी सेफ, और ड्राइब सेफ,